दोस्तों, आज मैं एक अलग और अनोखी रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि है व्रत वाला डोसा। और इस डोसे को हम केवल आलू का इस्तेमाल करके बनाएँगे और इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं लगती हैं, सिर्फ दो चीज़ों का इस्तेमाल करके ये डोसा बनाया जाता है। और साथ ही साथ बनाएँगे एक स्पेशल तरीके की चटनी, जो कि खाने में एकदम अलग होती है और इसको आप जल्दी से बना के खा सकते हैं।
तो चलिए साथ में मिलके आज के इस स्पेशल रेसिपी को बनाना हम शुरू कर लेते हैं।
सबसे पहले चटनी बना लेते हैं। एक जार में मैंने दो हरी मिर्च डाली, थोड़ा सा हरा धनिया, दो चम्मच कच्ची मूंगफली, साथ ही साथ चार चम्मच नारियल का पाउडर डालेंगे, आधा कप ताज़ा ताज़ा दही, एक चौथाई चम्मच व्रत वाला नमक और एक चौथाई कप पानी। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से पीस लेना है। दोस्तों, ये जो आज की चटनी है ना, इसको ज़रूरी नहीं है कि आप व्रत में खाएं, ऐसे भी नॉर्मल रेगुलर आप चीले के साथ, डोसे के साथ बना के खा सकते हैं। चटनी हमारी बन गई है, देखिए कितनी बढ़िया बनी है। तो चलिए चटनी को रखते साइड में, डोसा तैयार करते हैं। डोसा बनाने के लिए मैंने चार कच्चे मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और अगर आपके पास बड़े साइज़ का आलू हो तो आप दो आलू का इस्तेमाल करें। और अब इन आलूओं को हमें छील लेना है। छीलने के बाद एक ग्राइंडिंग जार में इसके ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े करके हमें डाल देना है। काट के डालेंगे हम ऐसे आलूओं को। तो सारे आलूओं को काट के हमें ऐसे ही जार में डाल के रख लेना है। काटने के बाद इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया और साथ ही साथ इसमें डाल देते हैं हम दो कप पानी। और अब हम यहाँ पर जार को बंद करके इन सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लेते हैं। आलू यहाँ पर हमारे अच्छे से पिस गए हैं और एकदम बारीक यहाँ पर इसका पेस्ट हुआ है बन के तैयार। इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और अब इसमें डालेंगे हम दो कप व्रत वाला आटा, साथ ही साथ डालेंगे आधा चम्मच नमक और दोनों चीज़ों को अच्छे से आलूओं में हमें मिला लेना है। आटा अच्छे से मिलने के बाद इसमें मैंने एक कप पानी और डाल दिया है और पानी को हमें यहाँ पर अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है और तैयार कर लेना है डोसे का बैटर। फाइनल बैटर हमारा बन गया है, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला बना है ये। चलिए डोसा बनाते हैं। तवे पर डालेंगे थोड़ा सा घी, आप चाहे तो तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और टिश्यू पेपर की मदद से पूरे तवे को ग्रीस कर लेंगे और एक चम्मच भर के हम बैटर लेंगे और बैटर को इस तरीके से हमें धीरे-धीरे तवे पे फैला लेना है। मैं यहाँ पर थोड़ा ये छोटे साइज़ का डोसा बना रही हूँ, आप चाहे तो बड़े साइज़ का भी डोसा बना सकते हैं। फैलाने के बाद ये नीचे से सिक चुका है तो इसको हम ऐसे स्पैचुला की मदद से पलट लेते हैं और पलटने के बाद दूसरी तरफ भी सेक लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। डोसा हमारा दोनों तरफ से सिक गया है तो इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरीके से हम और डोसा बना के तैयार करके प्लेट में रख लेते हैं।
ये यहाँ पर डोसा बन चुका है। इसमें रखी है मैंने तैयार की हुई चटनी, थोड़ा सा दही और इसको करेंगे हम गरम गरम इंजॉय। दोस्तों, आज की जो रेसिपी है बहुत बहुत ज़्यादा आसान है। इसको आप नॉर्मल ऐसे ब्रेकफास्ट में भी बना के खा सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको शेयर कीजिए। मिलेंगे अगली नई रेसिपी में, तब तक के लिए नमस्ते।